हेलो, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। Adhyayan Ganga के यूट्यूब मंच पर आप सभी का स्वागत और हार्दिक अभिनंदन। शिक्षक भर्ती में पूर्ण सफलता के लिए Adhyayan Ganga यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और जिन जिन अभ्यर्थियों का CTET क्लियर नहीं हुआ है और CTET क्लियर करना चाहते हैं तो ऐसे अभ्यर्थियों के लिए वीडियो है, या जिनका क्लियर हो चुका है लेकिन अपने अंक और ज़्यादा प्लस करना चाहते हैं, इंक्रीज़ करना चाहते हैं, तो ऐसे अभ्यर्थी इस वीडियो को ज़रूर देखें। तो देखिएगा, CTET ki pariksha में यदि कम समय बचा है और कम समय में अधिक अंक आपको लाने हैं, 120 प्लस आपको लेके आना है, तो कैसे तैयारी करें। देखिएगा, जो अभ्यर्थी CTET ki pariksha के लिए तैयारी कर रहे हैं वो बीएड, बीटीसी, डीएलएड इस तरह के डिग्री डिप्लोमा से होकर गुजर चुके हैं, इस सिलेबस से होकर गुजर चुके हैं, तो काफ़ी चीज़ें आ चुकी हैं उस तरह की पहले, लेकिन कम समय में CTET ki pariksha को कैसे क्लियर करें ये जानकारी यहाँ पे आपको दी जाएगी। तो देखिएगा, परीक्षा को क्लियर करने के लिए सबसे ज़रूरी अगर कोई चीज़ है तो सबसे पहले आपके पास एक परीक्षा की योजना होना ज़रूरी है। यदि परीक्षा की योजना ही आपके पास नहीं है, आप अध्ययनरत हैं, अध्ययन कर रहे हैं, गलत दिशा में अध्ययन कर रहे हैं, कोई प्लानिंग आपके पास नहीं है, तो वो अध्ययन गलत दिशा में जाएगा और आप अच्छे से तैयारी नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले ज़रूरी है कि एक परीक्षा की योजना आपके पास हो, परीक्षा की प्लानिंग आपके पास हो। परीक्षा की योजना कैसी होती है, परीक्षा की प्लानिंग कैसे करें। देखिएगा, जो भी आपकी CTET की जो परीक्षा है, आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि इसका पाठ्यक्रम क्या होगा, इसका सिलेबस क्या होगा, सिलेबस में कितने विषय आते हैं और हर सब्जेक्ट में किन किन बिंदुओं को पूछा जाता है, कौन कौन से चैप्टर आते हैं और उन चैप्टर में भी किन किन पॉइंट पे विशेषकर पूछा जाता है। तो ये पूरा जो मैप है ये आपके माइंड में सेट होना चाहिए। तो देखिएगा, परीक्षा की योजना में सबसे ज़रूरी यही है कि परीक्षा की प्रकृति को आप जानें, परीक्षा की प्रकृति कैसी है, परीक्षा का सिलेबस कैसा है, पाठ्यक्रम के एक एक बिंदु का आप गहन अध्ययन करें, क्योंकि ये आपके माइंड में सेट होना चाहिए कितने अंक कहाँ से पूछे जाते हैं, कितने अंक का कौन सा पोर्शन होता है, पैडागोजी का कितना रोल होता है। तो ये सारी चीज़ें आपको पूरे माइंड में अपने सेट करना होगा। अगर ये प्लानिंग आपने तैयार कर ली, परीक्षा में कितना समय होता है, और कितने क्वेश्चन होते हैं, ये पूरी प्लानिंग आपकी होनी चाहिए, पूरा सब कुछ आपको पता होना चाहिए। अगर ये आपको पता है, फिर आप उन चीज़ों को देखें कि इस पूरे सिलेबस में आपकी निपुणता कहाँ है, किन किन सब्जेक्ट्स के ऊपर आपकी कमांड है, कौन-कौन से सब्जेक्ट नए हैं, कौन-कौन से कठिन सब्जेक्ट हैं, कौन-कौन से कठिन टॉपिक हैं। तो ये पूरी जो जानकारी है ये आपके माइंड में सेट होनी चाहिए। परीक्षा की योजना तभी आपकी सार्थक होगी। तो सबसे पहले तो ये पूरा मैप आपके माइंड में सेट हो, क्या आपको करना है, क्या आपको पढ़ना है, कहाँ से क्या आता है। अगर यही जानकारी आपके पास नहीं होगी तो सार्थक दिशा में आपका अध्ययन नहीं हो पाएगा। तो सबसे पहले ज़रूरी है परीक्षा के लिए कि परीक्षा की योजना आप ज़रूर बनाएं और परीक्षा से संबंधित जितने भी तथ्य हैं उन तथ्यों को एकत्रित करें, पूरा मैप तैयार करें और वो आपके माइंड में सेट होना चाहिए। उसके बाद में जो आप तैयारी करेंगे, जो टाइम मैनेजमेंट होता है, देखिएगा टाइम मैनेजमेंट का बहुत बड़ा रोल होता है, लेकिन अगर परीक्षा में समय कम बचा हुआ है तो फिर आप समय के हिसाब से अध्ययन न करें, बल्कि सिलेबस के हिसाब से आप अध्ययन करें। अगर कम समय में आपने समय के हिसाब से अध्ययन करना शुरू किया और अपना आपने अपना टाइम टेबल तैयार किया कि मैं छः घंटे ये पढ़ूंगा, तीन घंटे ये पढ़ूंगा, मुझे पूरा चौबीस घंटे में से बारह से पंद्रह घंटे पढ़ना है या दस से बारह घंटे अध्ययन करना है, ये गलत है। फिर आप टाइम देखते रहेंगे और टाइम को निकालते रहेंगे, अध्ययन आप, आप, आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि कम समय में बहुत बड़ा बर्डन आपके सामने होगा, बहुत बड़ा जो पाठ्यक्रम है वो आपको दिखाई देगा और समय की तरफ आपका ध्यान रहेगा, समय आप निकालते रहेंगे। तो समय के हिसाब से अध्ययन नहीं करना है, सिलेबस के हिसाब से अध्ययन करना है। डेली आप अध्ययन जो करें तो अध्ययन करते समय इस चीज़ का ध्यान रखें कि आज मुझे कितने चैप्टर तैयार करने हैं, कितना सिलेबस आज मुझे तैयार करना है। उस समय के हिसाब से निर्धारित करें कि कितना जो सिलेबस है मुझे तैयार करना है। हो सकता है वो सिलेबस आप कम समय में तैयार कर लें। आपने निर्धारित किया कि आज मुझे चार चैप्टर कंप्लीट करने हैं और चार चैप्टर हो सकता है कि आप कम समय में भी कर लें या ज़्यादा समय भी आपका लग जाए। तो सिलेबस के हिसाब से आपकी तैयारी होनी चाहिए, समय के हिसाब से आपकी तैयारी नहीं होनी चाहिए यदि परीक्षा में समय बचा हुआ है कम।
इसके बाद में CTET की यदि प्रकृति को देखें, CTET ki pariksha की, तो यहाँ पेडागोजी का बहुत बड़ा रोल होता है। 50% पेडागोजी पूछी जाती है सभी विषयों में, तो पेडागोजी पर आप विशेष ध्यान दें और अध्ययन करते समय ये ध्यान रखें कि कम से कम 30 से 35% जो टोटल टाइम होता है या सिलेबस है वो आप कवर करें पेडागोजी का, क्योंकि पेडागोजी आपको एक फ़ायदा और करेगी कि एक सब्जेक्ट का पेडागोजी आपने पढ़ा वो दूसरे सब्जेक्ट में भी आपके काम आएगा। तो पेडागोजी का बहुत बड़ा रोल है CTET ki pariksha में। पेडागोजी पर आप विशेष ध्यान दें और अध्ययन सामग्री जो है वो सार्थक होनी चाहिए, कम होनी चाहिए। सामग्री का भंडार आपके पास नहीं होना चाहिए जिससे कि उस भंडार को देख देख के आपको अध्ययन करने में कठिनाई हो। कभी आप वो पब्लिकेशन उठाते हैं, कभी आप दूसरा पब्लिकेशन उठाते हैं, तो अध्ययन सामग्री जो है वो सटीक होनी चाहिए, एनसीईआरटी बेस होनी चाहिए, कम होनी चाहिए, लेकिन कम में ही सटीक होना चाहिए। तो अध्ययन सामग्री का जो चयन आप करेंगे वो चयन आपका सही होना चाहिए और कम से कम चयन करें जिससे कि आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाए। इसके अलावा ज़्यादा जो कठिन टॉपिक हैं आपके सिलेबस के अंदर, आपके जो भी सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं, ज़्यादा कठिन जो सब्जेक्ट हैं, कठिन सब्जेक्ट को आप बाद में लें या कठिन जो आपके टॉपिक हैं, जो आपके चैप्टर हैं, उनको आप बाद में करें। जिस विषय में आपकी रुचि ज़्यादा है ऐसे तीन विषयों का चयन पहले करें जिन विषयों में आपकी रुचि ज़्यादा है उनका अध्ययन आप पहले करें। और इसके अलावा प्रैक्टिस सेट पर आप विशेष ध्यान दें, क्योंकि समय कम है, 30 दिन का समय है और ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर आपको करना है, तो प्रैक्टिस सेट आपको ज़्यादा करने होंगे। थ्योरेटिकली चीज़ों पर कम ध्यान देना होगा, कॉन्सेप्ट को ज़्यादा लंबा नहीं खींचना होगा। कम से कम समय में आप कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा आप सिलेबस कवर कर पाएँ। शॉर्ट में आप सिलेबस को कवर करें, छोटे-छोटे बिंदुओं को आप अंडरलाइन करते चलें और प्रैक्टिस सेट पे विशेष ध्यान दें। देखिएगा, अगर 30 दिन का समय है तो कम से कम दो प्रैक्टिस सेट आपको डेली करने चाहिए। एक प्रैक्टिस सेट सुबह और एक शाम को, दो प्रैक्टिस सेट तो आप दिन में कम से कम करें, या जो भी समय आपको सूटेबल होता है उसके हिसाब से आप करें, लेकिन दो प्रैक्टिस सेट आप दिन में ज़रूर करें।
और अध्ययन के साथ में सबसे ज़रूरी जो चीज़ है वो दिनचर्या का होना भी ज़रूरी है। आदर्श दिनचर्या आपकी होनी चाहिए। स्ट्रेस आपके मन में नहीं होना चाहिए, आपके दिमाग में नहीं होना चाहिए, ज़्यादा तनाव आपको नहीं लेना चाहिए। और आदर्श दिनचर्या तभी होगी यदि आप सुबह जल्दी उठेंगे, योग प्राणायाम को अपने जीवन में शामिल करेंगे तो वास्तव में आपको इसके रिजल्ट मिलेंगे। तो देखिएगा, दिनचर्या आपकी आदर्श होनी चाहिए। योग प्राणायाम को अपनी दिनचर्या में शामिल करें जिससे कि आपका पूरा दिन चुस्ती स्फूर्ति भरा रहे। रिलैक्स होकर करे, जो भी करे, रोबोट की तरह न करे, तनाव लेकर न करे, क्योंकि तनाव में किया गया कोई भी कार्य या अध्ययन बिल्कुल भी सार्थक नहीं होगा और तनाव तनाव में ही आप सारा समय बिता देंगे। और इसके अलावा जो हम भोजन करते हैं उसका भी विशेष रोल होता है, क्योंकि जैसा खाए अन्न वैसा होए मन। तो भोजन भी परीक्षा के दिनों में आप कम लें, लाइट भोजन आप लें और ज़्यादा हैवी भोजन न लें, तो ये भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि लाइट भोजन अगर आप लेंगे तो आप चुस्ती स्फूर्ति भरा आपका दिनचर्या रहेगी। इसके अलावा नींद जो है वो भी आप सही नींद लें, कम से कम छः से आठ घंटे की नींद आप ज़रूर लें। देखिएगा, छः से आठ घंटे की ही नींद आप लें, इससे कम भी न लें और उससे ज़्यादा भी न लें, क्योंकि जितना ज़्यादा सोओगे उतना ज़्यादा खोओगे। कम सोना, इतना छः घंटे सोना पर्याप्त है। अगर छः से आठ घंटे तक भी आप सोते हैं तो ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं सोना चाहिए, क्योंकि परीक्षा में भी काफ़ी कम समय बचा है और वैसे भी नॉर्मली अपने जीवन में यदि धारण करना चाहते हैं तो छः से आठ घंटे की नींद जो है वो पर्याप्त है। और इसमें भी एक मानसिक पहलू है, एक मनोवैज्ञानिक पहलू है कि यदि आप 24 घंटे में से 22 घंटे सोते हैं और 22 घंटे सोने के बाद भी जब आप उठते हैं और आपके मन में ये आ जाए कि मैं कम सोया हूँ, तो बाकी के दो घंटे में भी आपको जवाइयाँ आती रहेगी, नींद आपको आती रहेगी। लेकिन अगर आपने छः घंटे की नींद ली है और छः घंटे सोने के बाद आप एक्टिव होके उठे और मन में ये ठान ले कि बहुत सो लिया, बहुत कुछ खो लिया, तो निश्चित ही आपको नींद नहीं आएगी। आपका पूरा दिन, पूरे दिन आप एक्टिव रहोगे। तो ये बहुत ज़रूरी है।
और इसके अलावा परीक्षा से पहले एक महीना जो है, उस एक महीने में कोई भी नया कार्य आप स्टार्ट न करें, नया कार्य आप शुरू न करें, क्योंकि नया कार्य यदि आप कोई स्टार्ट करते हैं तो आपका ध्यान उधर बट जाएगा, जिससे कि परीक्षा में आपको दिक्कत होगी। और बहुत सारी एक्टिविटी होती है सामाजिक परिवेश में, बहुत सारी पार्टियां या इस तरह के जो प्रोग्राम होते हैं उनको भी कोशिश करें कि कम से कम ऐसे जो आयोजन हैं उनमें आप कम से कम भाग लें। और परीक्षा नज़दीक जब आती है, परीक्षा से एक दो दिन पहले का जो समय होता है, उस समय में बिल्कुल भी तनाव न लें। तनाव तो कभी भी मत ले, न लें, लेकिन परीक्षा के दिन ज़्यादा तनाव कुछ अभ्यर्थी लेते हैं। बिल्कुल आप रिलैक्स रहिएगा और पूरे कॉन्फिडेंस के साथ में आप परीक्षा के लिए जाइए, क्योंकि सबसे ज़रूरी चीज़ कॉन्फिडेंस है। आत्मविश्वास यदि आपके अंदर है तो दुनिया के हर टारगेट को आप हासिल कर सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो होल ऑफ सारांश अगर देखा जाए तो परीक्षा की योजना आपके पास होनी चाहिए, सिलेबस के अकॉर्डिंग आप अध्ययन करें, आदर्श दिनचर्या के साथ आप अध्ययन करें, आदर्श सामग्री आपके पास होनी चाहिए जो पाठ्य सामग्री है, सकारात्मक सोच के साथ और पूर्ण आत्मविश्वास के साथ यदि आप आगे बढ़ते हैं तो निश्चित ही CTET ki pariksha mein आपको सफलता मिलेगी और 120 से ज़्यादा अंक आप अर्जित करेंगे। तो यही आज का video था। ये video आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करिएगा और Adhyayan Ganga यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि लेटेस्ट video के नोटिफिकेशन मिलते रहें। जय हिंद, जय भारत।